वीना लखनाओ से हमारे साथ स्वागत है वीना जी आपका मेरी बेटी है 20 साल की तो उसके पिरेट नहीं हो रहा है दो महिने से गार चीक है इससे पहले नार्मल थी अधिक बच्ची को एक दवा बताता हूं जो आपके किचन में मौझूद है लेकिन यह पिसी पिसाई नहां आपके घर में पाडर बना ले वो बड़ा ताकतवर और जानदार होती है अक्सर बाहर से मिलावट की चीज़े आती है इसलिए मैं आपसे यह कह रहा हूं तो हल्दी एक चमच चोटा चाय का चमच तीन गिराम चार गिराम एक गिलास दूद में खोलें और उस बच्ची को एक हफ़ते में एक बार पिलाएं जैसे आज पिलाई है तो अगले हफ़त से आज ही के दिन पिलानी है एक महीने में चार बार एक चमच पिलाएं महीना दो महीना पिलाएंगे तो उसका पूरा निजाम परियर्ट का ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है उमा देवी हमारे साथ स्वागत है उमा जी आपका मैंडम जी बोली है मेरी अट बेट हम एक एंट है थी थे तेरह साल की है ठीक है और तेरह साल के बाद वह मनें बहुत ज्यादा उसका इस जादा बार पूंधा और उसके बाद दो-ती मैना बंद ने बंद नहीं हो रहा थोड़ा अभी जाई ए रहा है नहीं तो आपने पोन किया दा शाद इसी प्रोगाम में उसे बात नहीं हो हमारी बहुत जारखंड में है अच्छा वह बहुत मुबारक आप इतनी सारी बहन है और खुश रहा करें और मैंने बताया था नस्फ़ा जिस बच्ची को पिरियर्ट ज्यादा होते हैं उसको गौन मौरिंगा एक गौन दाता है मौरिंगा का सहजन का गौन भी कहते है मिश्किल चा मिलता है नकली मतले ले असली ले और आधा गिराम पानी में मिला के रोज पिलाया करें तो उनकी यह तकलीफ ठीक होना मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है मुंबई से मनोज हमारे साथ और एंगा लूज है मनोज जी आपका सतूरी समय आपका मुमक्त पालाड नौज को भी मतली कि परसंप ज्राद कुछन पर छोग्थ यह तो फूर में और गर्दल में बहुत पर के ती अचम संधित आपकों है ने कोई सदिआ तक्रिफ Southeast English यह तो गया है ट्रिकिन सूने अव बहुत वगवान का ऐसान है कि इस उमर तक कोई तकलीव नहीं है और ये तकलीव भी बहुत जल्द उनकी ठीक होना मुम्किन है जो मैं कहरा हूं आप वैसे उनके लिए दवा का इंतजाम करें एक गौंद आता है गौंद स्याह यानि काला काला गौंद सो दो सो ग्राम खरीद असली होना चाहिए नकली से जरा बचके रहना असली होना चाहिए और आदा ग्राम सुबह आदा ग्राम शाम उनको देना शुरू करें ये सो ग्राम गौंद खत्म होने से पहले उनको फाइदा मुम्किन है लेकिन एक और बात संग लिजए कि उनकी एक्सरसाइज ये वाली ऐसे ऐसे करते रहें दिन में जितना भी कर सकें और ऐसे ऐसे दो चार मिनट जरू किया करें ये दोनों एक्सेसाइज तो आपकी माता जी को खायदा होना मुम्किन है बल्कुल हकीम सहाब इन के लिए को युनानी दवा हो सकती है अगर जंजट लगे आपको दवा बनाने में नकली असली का चक्कर हो ये हो वो हो तो कैप्सूल टी केर टी फोर टाइगर सुबा शाम के लाए और आपके माता जी को फायदा होना मुमकिन है आईये बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका जी नाम बताएए कहां से बात कर रहे हैं अकाज बात कर रहे हैं काजूरी बताये सवाल करिये लाक्षबрах़ाब हाके एना बात्व आता है जिए हमारा भी आदाब आपके पूरी फैमिलिए को मैं पूँश Caribbean स्वार था C मैरे नम मुझ से बदमू आता है वो मेरी पहसीने सा बदमू आता बरहाल दोगे मुव से बद्बू आती है पेट की खराबी से और मुव से बद्बू आती है मल्टी विटामिन की कमी से तो मल्टी विटामिन कमी है तो आप एक कैपसूल हर हफ़ते ले मल्टी विटामिन केल्शियम यूक्त होते हैं बहुत मिलते हैं अलोपैथी ले ले लेकि पांच चीजे पाडर बनाएं और टींट किराम के एक चोटा चाय का चम्मच सुबा और बहुत जलूत हो तो शाम्पू भी ले सकते हैं पानी से लें यह आप चीजें अगर इस्तिमाल करेंगे कुछ दिन तो फाइदा मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है मेरट से हमारे साथ राकेश स्वागत है आपका राकेश कि मैं नमस्कार को जी नमस्कार में मैं ध्यूटिक हूँ और मुले हर वगार जो है वार घंटे जूटी करने बार थगावट रहती है क्या कंट्रोल नहीं हो रही डाबटीच लिए तो खाता हूं त है अच्छा देखिए डायबिटीज हमें अंदर से खोकला करती है जिसे किसी लखडी में दीमक लग जाए तो बाहर से तो अच्छी लगती है लेकिन अंदर से कोकला करती है डायबिटीज आपको अंदर से पानी में मिला कर जरूर पिया करें यह आपको खोकला नहीं होने देगी और यह आपकी जिस्म की लकड़ी को सेनिटाइज कर देती ताकि कोई कीला ना लगे और वो भी दवाई खाईए और यह इस्तेमाल करें आप सेहत की जिन्दगी गुजार सकते नेक्स्ट कॉलर बलिया स हमारे साथ जुड़े हैं स्वागत है आपका नमस्कार नाम बताईए अपना जी सवाल की जी गुपता साब बताईए क्या से वेरा अब बताईए गुपता साब आपकी अजा और कितने दिन से है क्या कोई वजन उठाया था आपने अजा देखे ये नर्व का तकलीफ है और मैं अभी गाउं गया था पिछले साल तो मेरा एक कजन का हाथ नहीं उठता था मतलब वो अपने कपड़े खुद नहीं पहन सकता था उठना तो बहुत दूर तो मैंने उससे पूछा क्या तुने कई वजन उठाया तो उसने इनकार कर दिया तो फिर मैंने उसको एक दवा बताई कपसूल टी केर टी tiger capsule tea care और वो उसको दी और वो जैसे जैसे खाता रहा उसका हाथ उठता चला गया और वही दवा आपको मेसेज़स करता हूं capsule tea care खाएं और वजन नहीं उठाएं हम भूल जाते हैं कि हमने वजन उठाया या कहीं ज्यादा तर्पत लगा दी उस हाथ से आप कोई मेहनत तकाम नहीं करें जिसमें तकलीफ है वरना आपको इतनी परिशानी होगी जहां जाएंगे वहां पर नहीं बात कहेंगे कोई कहगा उसमें तरल पदार्थ खतम हो गया कोई कहगा नस तूट गई कोई कहगा अड़ी तूट गई यह सब अगर बचना है तो capsule tea care क कुछ दिन ना उठाएं और मेरे ख्याल से बहुत जल्द आपको फायदा होना मुम्किन है कवीता जी जुड़ी है अभी हमारे साथ जुड़ी थी लेकिन इनके दो सवाल और हैं तो एक बाप फिर से हमारे साथ हैंगे जी स्वागत है आपका सवाल कीजिए मेरे हश्मन को प्रोप्टेट की प्रोल्म है और डैक में भी पेन रहता है बीपी भी है मैंने आपकी एक द्वाई देखे थी इनको डैक पेन के लिए अर्सी कलूंजी और हरण नहीं डाल चुती पुरंजांसीरी और अश्वगंदा जी तो उससे इनको अराम मिला था जी लेकिन नके कुछ हा मतिकी डो मिनने के बाद मिनने के बाद इनको पर्फिट्री पॉल्लम हो जाती कभी मौशन हो जाते हैं कभी रुक जाते उस बीच में फिर यह द्वाई बंद व जाती है, तो कोई नो कोई प्रॉलम लगी रहती है, अब इनको जो है प्रोस्टेर्ट की प्रॉलम है, तो यूरिम में रास को दो तीन वार उपना पड़ता है, तो तो आप तकलीफ से आता है क्या ये यूरियन तकलीफ से आता है ज्यादा आता है तकलीफ से आता है लेकिन कम आता है कभी प्रेशर पड़ता है लेकिन होता नहीं कभी होता है ये इसकी द्वाई भी कर रहे हैं दूसरी चीक, अच्छा देखिए, वो निस्खा आपने बनाये था और फाइदा हुआ था, मेरे ज्यादा तर लोगों को फाइदा हो जाता है निस्खों से, और करोडों लोग फाइदा उठा चुके हैं, और देखिए, विश्वास रखें उपर वाले पर, मेरे पास जो उसने इल्म दिया, मैंने आप से शेयर किया, अब आपका काम है, उसको यूज करना और अगर फाइदा हो तो लोगों तक ही बात पहुचाना के इस घरेल नस्खे से ये फाइदा होता है, ठीक है? अब मैं एक नस्खा उनको बताता हूँ, आप उसे बनाएं, और देखिए, कलाउन जी क नमक आता है, कलाउन जी का नमक, और सो गिराम लें, धनिया सो गिराम, और कलाउन जी का नमक सो गिराम, कलाउन जी का नमक मुश्किल से मिलता है, तो वो हासिल करने के लिए आपको थोड़ी बेहनत करनी पड़ेगी, या हमें भी परिशान कर सकते हैं, और धनिया, आवला, मेथि दनियां, आवला मेथि दनियांक्वला मेथि सौफ यह दीर डिर सो ग गिराम ले ले और डिर सो गिराम कलोंजी का नमग इनको पाउडर बनाएं सब घर में और आप तो पहले बना चुके निसकाur और एक या दो गिराम सुबह एक या दो गिराम में श्यूरू करें और पहले दिन से उनको चुरू कौने लगा और यह नस्हार खतम होते होटे वह मंकमल तोर पर ठीक होना हमुम्किन है स्वागत है आपका तो मैं अपने आपट के बारे मिपोशना चाह्ति है बताएए तो उसे हार एक टाइमगाइवा हाई थानकाला, धुबकाला, बास्वतकाला, हर एक टाइमगाइवा हूटा है उसे, टूबों से उट्टे ही कोशे 15-20 की सीख शीख शीखती है, मौसल बहुत साइने से यह ब्लॉक होया था उसका एक तरफ कनार के बटा एज कितनी ह आपा की आपके हमरा आपा का एज्या भी 22 तो दिखिए एक इलाज है और घरेडू भी इलाज बताता हूं बहुत जाद प्रब्लम है तो दवा भी ले सकते हैं उन्नाब लिसोडा अलसी 100-100 गिराम लें और 20 गिराम इसमें पीपले मिला हैं जो गरम मसालों में किचन में होती ह है इनका पॉडर बनाके एक चमश सुबा एक चमश शाम गरम पानी से लिए तो छीकों में कमी आती जाएगी एकदम सब कुछ रुकेगा नहीं छीकों में कमी आती जाएगी इनके अंदर कुवत मुदाफियत यानि बीमारी से लड़ने की शक्ती जिसे बढ़ जाएगी तो कोवा शाम एक चमश गरम पानी से लिए खटी चीजे बिल्कुल तर कर दे बंद कर दे खटी चीजे जो महिडाओं को पसंद है वो सब आम का अचार और लीवू खटा दई खटी कोई भी चीज न खाने तो उनको फाइदा होना मुम्किन है इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका प्रीति स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार जी पताए क्या सेवा है हाँ जी मेरे भाई हैं वो रात को रोज दिन करते हैं जी तविना रहते हैं और पांच शे पर शीचे हैं और सिल्वा आउंट अपस पर रोज हो जाते हैं और उनको मीज नहीं आती जी कोई ऐसा नुस्का बशाईए कि क्योंकि दिन शूड जाए और रात को रोज जाने सकती है वैसे मैंने एक तरीका निकाला है आप देख लें कि ड्रिंक वो नशे के लिए करते हैं और नशा की एक चीज मैं बता रहता हूं लेकिन वो नशा ऐसा नहीं है कि उटी सीदी बाते करे या लोगों से जगड़ा करे या ज्यादा बात करे या नीन खो जाए बलके व वो इस्तेमाल करने से आदमी को सुकून मिलता है और समझदारी की बाते करता है और भाई चेरे की बाते करता है वो लड़ता नहीं कि इसे तो उसे कहते हैं जैतून का सिर्काह अगर वो राजी हो जाएं कि वो ड्रिंक की तरह उसे ले तीन चमच एक गिलास पानी में डाले आघने दाले तो वो कलर में भी वैसा ही है और नशा भी होगा हो लेकिन उतरता वा नशार्त चड़तावा नशानी और एक्दम सुकून मिलागा दिमाग को और वो सारा जो बुराई दिमाग में खुश जाती वो निकल लेगी और वैसे ही उनके सामने खाने पीने की चीजे रखी जो चकना रखते और वो खाते रहे चकते रहे और आधे घंटे वो पीते पीते ऐसे गफ कि बुड़ता चक्ए。